नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में हुए Panchayat Auditor के एग्ज़ाम को, और इस वाली वीडियो में हम हिमाचल जी के और जो आपका रीजनिंग है उसको डिस्कस नहीं करेंगे। उसके लिए हमारी जो दूसरी वीडियो है दोस्तों बहुत जल्द आपके बीच में होगी। आप यूँ ही बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। तो सबसे पहले आप सब लोगों को विजयदशमी उत्सव की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। तो चलिए दोस्तों, अब शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। अगर हम पहले प्रश्न की बात करें कि निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत मुख्यमंत्री अपना पद धारण कर सकता है, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर सी, राज्यपाल। निम्नलिखित में से कौन सी राज्य विधानसभा में सबसे कम सीटें हैं? तो सही उत्तर होगा सिक्किम। यहाँ पर कितनी सीटें हैं? बत्तीस। मुख्य चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त के पद की पदावधि कितनी है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, पांच वर्ष। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में आता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए, वानिकी। अगला प्रश्न है, प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान किस क्षेत्र की सर्वाधिक योजना लागत थी? तो सही जो उत्तर होगा इसका देखिए विकल्प नंबर ए, कृषि। अगला प्रश्न है, रजत क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो सही उत्तर है विकल्प नंबर डी, अंडे। प्रश्न नंबर सात है देखिए, भारतीय स्टेट बैंक को पहले क्या कहा जाता था? तो इसका जो सही उत्तर होगा imperial bank of India. Next है, किस वर्ष को महान विभाजन का वर्ष कहा जाता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, उन्नीस सौ इक्कीस। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किसके द्वारा रेबीज होता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, विषाणु। निम्नलिखित में से किससे क्विनिन निष्कर्षित की जाती है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, किस खाद्य फसल में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन होती है? तो सबसे अधिक मात्रा में जो प्रोटीन होती है वो देखिए विकल्प नंबर डी है, सोयाबीन में। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, बेकरी में ब्रेड बनाने में यीस्ट का प्रयोग होता है क्योंकि यह क्या होती है? ब्रेड को सख्त बनाती है या ताज़ा रखती है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, ब्रेड को ताज़ा रखती है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर तेरह, पांडा किसके समान कुल का है? तो सही उत्तर होगा भालू। अगला प्रश्न है, सजीवों की मूल संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। तो इसका जो सही उत्तर होगा सेल ए, मतलब कोश। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, दांत और हड्डियों में मजबूती और कठोरता किससे आती है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए, कैल्शियम से। प्रश्न नंबर सोलह है देखिए, जंतुओं की खुराक में क्या सम्मिलित है? तो इसमें जो शामिल होता है देखिए वो होता है सेलुलोज, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है, शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? तो सही उत्तर होगा शरीर के शरीर को रोगों से सुरक्षा प्रदान करना, विकल्प नंबर सी।
मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी, तो इसको कहते हैं महाधमनी, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर उन्नीस है देखिए, मानव शरीर में उत्सर्जन का महत्वपूर्ण कार्य कौन करता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए किडनी, वृक्क जिसको कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसकी कमी से गोइटर होता है? गोइटर बोले तो घेंगा, तो ये होता है विकल्प नंबर बी सोडियम की कमी से। नेक्स्ट है, कौन से द्रव की वाष्पन दर सर्वाधिक होती है? तो सही उत्तर होगा अल्कोहल। अगला प्रश्न है, पैराबैंगनी किरणों का जल उपचार में किस रूप में प्रयोग हो सकता है? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए दोस्तों वो होना चाहिए अवक्षेपित। अगर आपको लगता है कि इसका उत्तर कुछ और है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लैक बोर्ड श्यामपट रंग में काला क्यों दिखता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा यह सभी रंगों को सोखता है, विकल्प नंबर डी। प्रश्न नंबर चौबीस है, विद्युत बल्ब के अंदर क्या भरा होता है? तो सही उत्तर होना चाहिए था इसका ऑर्गन। प्रश्न संख्या पच्चीस है देखिए, जल का क्वथनांक किस पर निर्भर है? तो यह होता है आपका वायुमंडलीय दबाव पर, ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रेडियो सक्रिय नहीं है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर सी जार्कोनियम, ठीक है। अगला प्रश्न है, लौह पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी संक्षारण। कोका कोला का खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? तो सही उत्तर होगा फास्फोरिक अम्ल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी हिमाचल प्रदेश की सुदूर पर्वत श्रृंखला है? तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों पीर पंजाल। हिमाचल प्रदेश से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं, अन्य प्रश्न हैं, उनको हम अपनी आगे वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम फिलहाल तीसवां प्रश्न देख लेते हैं। कालिदास ने किसका देवात्मा के रूप में वर्णन किया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा यमुना नदी। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या छप्पन, हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के बीच केंद्रीय मंत्रालय ने कितने वर्ष तक एम पी एल ए डी कोष को अस्थायी रूप से स्थगित किया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा विकल्प नंबर बी दो वर्ष। अगला प्रश्न है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से संबंधित निजी क्षेत्रों, एनजीओ और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से समन्वय बनाने के लिए भारत सरकार द्वारा गठित की गई समर्थ समिति का अध्यक्ष कौन है? तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो होगा अभिकांत, अमिताभ कांत, विकल्प नंबर बी। प्रश्न नंबर अठावन है देखिए, ब्रोंक्स चिड़ियाघर जहां विश्व में पहली बार कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव बाघ पाया गया किस देश में स्थित है? तो यह है आपका यूएसए, विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन संजीवनी के अंतर्गत भारत ने हाल ही में किस देश को आवश्यक दवाइयां और खाद्यान्न की आपूर्ति की है? तो सही उत्तर होगा आपका मालदीव। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय खेल कार्यक्रम के कोंग कोंग, लियन लियन और चेन चेन शुभंकर प्रस्तुत किए गए हैं? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी एशियन गेम्स।
नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में पढ़ने में असक्षम बच्चों के लिए विशेष पाठ्यपुस्तक तैयार करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प number A, Uttar Pradesh. Next प्रश्न है देखिए, किस राज्य ने हाल ही में अपनी विधानसभा के लिए नया लोगो अपनाया है जिसमें फोक्सटेल ऑर्किड है? तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर बी, अरुणाचल प्रदेश। किस भारतीय शहर में हाल ही में नेशनल ट्रेडर्स कन्वेंशन राष्ट्रव्यापी सम्मेलन आयोजित, सॉरी राष्ट्र व्यापारी सम्मेलन आयोजित हुआ था? तो ये है नई दिल्ली। विकल्प नंबर ए सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, डैनियल डे रोसी विश्व कप विजेता फुटबॉलर जिसने हाल ही में अपने रिटायरमेंट की घोषणा की, किस देश का है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा इटली, विकल्प नंबर बी। ताज़ा फ्लैगशिप जलवायु परिवर्तन पहल जल जीवन हरियाली मिशन भारत के किस राज्य की पहल है? तो 65 का देखिए जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए, बिहार। प्रश्न नंबर छिहत्तर तक जो भी प्रश्न हमने छोड़े हैं दोस्तों, उसमें जो हमारा रीजनिंग वाला पोर्शन था वो हमने छोड़ दिया है, उसको हम अपनी आगे वाली वीडियो जो हम एच पी जी के वाला पोर्शन हम लेकर आएंगे उसके साथ उसको हम करेंगे। तो यहाँ पर हम इंग्लिश पोर्शन देख लेते हैं। He has good blank space है देखिए over the famous world languages. तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर सी, होल्ड। नेक्स्ट है the unruly behaviour of the students blank space their teacher. तो यहाँ पर होगा एग्रीव्ड, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। ठीक है, और ऊपर भी आपका सी होगा। अगला प्रश्न है देखिए, tension is likely to blank space in Kashmir valley now. तो विकल्प number A is correct, decline. Next प्रश्न है देखिए, he had to wait until his sister's train arrived to take her to house. तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, सो एज। उसके बाद है द जज order that the criminal be put to death. तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है देखिए requirement, R E Q U I R E M E N T, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, एंटोनिम्स ऑफ फैक्टिशियस इज. तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, जेन्युइन। ठीक है, अगला प्रश्न है सिनोनिम ऑफ पैरामाउंट। तो इसका जो सही होगा देखिए वो होगा विकल्प number B, supreme. Meaning of the idiom to put one's hand to plough is. तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए to take up a difficult task, विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। Identify the error in the part of the following sentence marked as A B C और डी। एंड, uh, इसमें देखिए I am waiting for my friend since this morning. तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही होगा। यहाँ पर फॉर लगा हुआ है, सिंपली यहाँ पर क्या होना चाहिए था, I am waiting my friend since this morning. Clear है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जो हिंदी वाला पोर्शन है हमारा वहां से शुरू होता है। घड़ी में तोला घड़ी में माशा मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा अस्थिर स्वभाव का व्यक्ति। ठीक है, शुद्ध शब्द छांटना है हमने कि कौन सा शुद्ध है। तो देखिए कार्यक्रम जो डी में लिखा गया है वो क्या है, सही है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या अठासी, उच्छ्वास का संधि विच्छेद है। तो उत जमा श्वास, इसका क्या है, सही संधि विच्छेद है। दोस्तों अगर आप संधि विच्छेद से संबंधित या संधियों से संबंधित प्रश्न अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो उसके लिए Hindi Sahitya warta चैनल में आपको वीडियोस मिल जाएंगी। आप प्लेलिस्ट में जाकर हमारा जो यूनिट एक के नाम से हमने बनाई है वहाँ पर हमने ये चीज़ें डिस्कस की हुई हैं, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं, संधियों को समझ सकते हैं, समास को समझ सकते हैं और जो हमारे स्वर व्यंजन अघोष सघोष अल्पप्राण महाप्राण उनके बारे में भी आपको जानकारी वहाँ पर प्रदान की गई है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, पंख का तत्सम शब्द क्या है? तो पंख का जो सही तत्सम है देखिए वो है पक्ष। भंगी का स्त्रीलिंग है भंगिन, है ना। नेक्स्ट है मदमाता में समास है, तो इसमें आपका समास होगा तत्पुरुष। अमर का भाववाचक संज्ञा देखिए अमरत्व। नेक्स्ट है नगर का विशेषण, तो इसका जो विशेषण होगा वो होगा नागरिक। अनुज में उपसर्ग है, तो अनुज में जो उपसर्ग होगा देखिए वो होगा अनु, और गेरुआ में प्रत्यय लगा है आपका उआ, ठीक है। विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। जनगणना 2011 कौन सी जनगणना थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा विकल्प नंबर ए पंद्रहवीं। जनगणमन गीत मूलतः किस भाषा में लिखा गया था? सही उत्तर है आपका बंगाली। उसके बाद है संविधान का भाग तीन किससे संबंधित है? जो सही उत्तर होगा आपका मौलिक अधिकार, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत के नियंत्रक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक नियुक्त किए जाते हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि वो किसके द्वारा होते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा। किस वर्ष आपदा प्रबंधन अधिनियम लागू किया गया? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, दो हज़ार पाँच में। प्रश्न नंबर 101 देखिए, ये कहते हैं कि द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे के हनुमंथैया, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवोत्तम मॉडल में सेवोत्तम का अर्थ क्या है? तो देखिए ये दो शब्दों से मिलकर बना है, सेवा बोले तो सर्विस और आपका उत्तम बोले तो एक्सीलेंस, तो सर्विस एक्सीलेंस इसका सही होगा विकल्प नंबर ए, सेवा उत्कृष्टता। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, किस प्रेसिडेंसी टाउन में भारत के प्रथम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की स्थापना की गई? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प number A Madras. S V E E P किसका संक्षिप्त रूप है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प number A, systematic voter education and electoral participation, तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कृषोन्नति योजना में कौन सी योजना शामिल है? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, राष्ट्रीय धारणीय कृषि मिशन या फिर राष्ट्रीय कृषि विस्तार और प्रौद्योगिकी मिशन। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, यह सभी। प्रश्न संख्या 106 है देखिए, साहित्य अकादमी कितनी भाषाओं में पुस्तक प्रकाशित करती है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, 24 भाषाओं में। भारत की जो 22 भाषाएं वो तो हैं ही हैं, साथ ही साथ इसमें जो आपका हिंदी और सॉरी साथ ही साथ इसमें जो आपकी अंग्रेजी और राजस्थानी है वो भी शामिल है।
अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई की गणना के लिए आधार वर्ष कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी 2011 और 12। उसके बाद है देखिए प्रश्न संख्या 108, भारत में किस स्थान पर चरम निर्यात परिषद स्थित है? लेदर एक्सपोर्ट्स। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी चेन्नई। स्टैंप इकट्ठा करने के शौक को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं फिलेटली। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। किस वर्ष में राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति शुरू हुई? तो 110 का देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प number A 2013। Official training academy is located at which place in India? 111 है देखिए किस स्थान पर ऑफिस ट्रेनिंग एकेडमी स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा चेन्नई। ठीक है, नेक्स्ट है 112, निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम के अंतर्गत भारत में पढ़े भारत बड़े भारत राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम उप कार्यक्रम है? तो यह है आपका सर्व शिक्षा अभियान से। ठीक है, प्रश्न संख्या 113 देखिए, इसमें कहते हैं कि भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जल विद्युत स्टेशन शुरू किया गया? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए शिव समुद्रम, विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, एक नियामक निकाय। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के समक्ष प्रस्तुत किया जाना होता है? तो ये है आपका अनुच्छेद 112, विकल्प नंबर बी। उसके बाद है देखिए प्रश्न संख्या 116, ये कहते हैं कि कंपनी लॉ बोर्ड है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, यह है आपका स्वतंत्र निकाय और अर्ध न्यायिक निकाय। ठीक है, नेक्स्ट है, अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत खाद्यान्न अभिज्ञात लाभार्थियों को दिया जाता है, तो यह है उच्च अनुदानित दर पर। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 118 है देखिए, आशा से क्या तात्पर्य है? तो इसका जो फुल फॉर्म पूछा गया है देखिए, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा, accredited social health activist. Clear है। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने किस वर्ष तक हाउसिंग फॉर ऑल सबके लिए आवास कार्यक्रम का लक्ष्य रखा है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए 2022। अगला प्रश्न है, वर्ष 2014 में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र की महासभा के कौन से सत्र के भारतीय शासकीय प्रतिनिधिमंडल की अगुवाई की थी? तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर डी उनहत्तरवें। ठीक है, उसके बाद प्रश्न संख्या 121 है देखिए, कौन सा देश चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारे में आधारभूत संरचना के सुधार के प्रयासों को सुदृढ़ करने का समर्थन किया है? तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय की प्रधान बैठक कहाँ पर है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए लखनऊ।
प्रश्न संख्या 123 है देखिए, बाल श्रम अधिनियम के अनुसार किस आयु से कम के बच्चों का जोखिम भरे व्यवसायों को नियोजन निषेध है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर ए चौदह वर्ष। प्रश्न संख्या 124 है देखिए, लोकप्रिय विविध भारती भारतीय सेवा दिन में कितने घंटे मनोरंजन प्रदान करती है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी चौबीस घंटे। लोक वित्त प्रबंधन व्यवस्था पहले किस नाम से जानी जाती थी? तो इसका जो सही उत्तर है केंद्रीय योजना निगरानी व्यवस्था, विकल्प नंबर सी। 126 है, संसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत आदर्श ग्राम निम्नलिखित में से किसके केंद्र के रूप में सेवा प्रदान करता है? तो यह देखिए स्वास्थ्य भी है, स्वच्छता भी है, हरियाली भी, और तो ये सारी चीज़ें इसमें क्या होंगी, सभी होंगी। ठीक है, विकल्प नंबर डी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है देखिए, पंचायती राज संस्थानों का मध्यवर्ती सोपान कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी पंचायत समिति। ठीक है, नेक्स्ट है सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा सार्वजनिक क्षेत्र का उद्गम। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस है देखिए, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह पोर्ट भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी महाराष्ट्र में। ठीक है, उसके बाद है केंद्रीय जल आयोग की अध्यक्षता किस स्तर के अधिकारी करते हैं? तो इसमें देखिए जो डी है वो बिल्कुल सही आंसर होगा, ये कोई भी इसमें नहीं होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न संख्या 131, कितने भारतीय राज्यों ने अभी तक राज्य अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की है? तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी पंद्रह। अगर आपको लगता है दोस्तों इसका उत्तर कुछ और है तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हो गए हैं तो आप उनके लिए भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मैंने अपने ज्ञान के अनुसार, जो मुझे जानकारी के अनुसार मालूम है उनको ही आपके बीच में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों कि किसी राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेता स्वैच्छिक युवा संगठन को निम्नलिखित में से कितना नकद पुरस्कार दिया जाता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी दो लाख। भारत में कुल कितने प्रतिश भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो इसका जो उत्तर होगा विकल्प नंबर सी नाइन। निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वता क्रम में निम्नतम स्थान पर है? तो इसका उत्तर दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, इन दोनों में थोड़ा सा सस्पेंस है, लेकिन मैं मुख्य चुनाव आयुक्त की ओर जाऊंगा। आपको क्या लगता है आप मुझे ये भी बता सकते हैं। प्रश्न संख्या 135 है देखिए, निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था? तो विकल्प नंबर बी जेपी नारायण। किस देश किस काल के दौरान हस्तनिर्मित मृदभांड का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था? तो विकल्प नंबर डी है देखिए ताम्रप्रस्थ काल। ठीक है, अगला प्रश्न है एक सौ सैंतीस, वेदों को निम्नलिखित में से किस में विभाजित किया गया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वेदांग।
सूरसेन महाजनपद की राजधानी किस स्थान पर थी? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी मथुरा। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस राजसी संरक्षण में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी कनिष्क। सर्वाधिक प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक कौन था? ये था मिनांडर। प्रश्न संख्या 141 है देखिए, अजंता चित्रकला किस काल से संबंधित है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी गुप्त काल। जजिया कर किस पर था? तो ये था केवल गैर मुसलमानों पर। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है 143, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना की गई थी? तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो होगा हसन गंगू। कौन सा भक्ति संत शिवाजी का समकालीन था? तो वो थे संत तुकाराम जी। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। पानीपत का द्वितीय युद्ध किस वर्ष हुआ था? ये हुआ था 1556 में। ठीक है, अगला प्रश्न है, शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका जो वास्तविक नाम था देखिए वो था फरीद। प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस है देखिए, निम्न में से किसने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया था? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी गुरु अंगद। निम्नलिखित में से किस स्थान पर 1916 में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो प्रश्न संख्या 148 से देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर सी पूना। अगला प्रश्न है देखिए, अ गिफ्ट टू मोनोथेइस्ट्स पुस्तक किसने लिखी? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए राजा राम मोहन राय। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये हुई थी 1906 में। कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है? तो सही उत्तर होगा आपका नेपच्यून। अगला प्रश्न है, स्लेट किस प्रकार की चट्टान है? तो ये आती है आपकी आग्नेय चट्टान। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या एक सौ तिरपन है देखिए, सामान्यतः किस वायुमंडलीय स्तर में सभी प्रकार की मौसमी घटनाएं घटित होती हैं? तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर ए क्षोभमंडल। टाइफून किस क्षेत्र में होता है? तो ये होता है आपका चीन सागर। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। डाउन्स घास भूमि किस देश में है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर बहने वाली समुद्री धाराओं को क्या कहते हैं? तो सही उत्तर होगा शीत धाराएं। नेक्स्ट है, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी कौन हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रेड इंडियंस, विकल्प नंबर सी। प्रश्न संख्या 158 है देखिए, निम्नलिखित में से किसका नया नाम जकार्ता है? तो यह है आपका बटाविया, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 159 है देखिए, हैदराबाद किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो यह है विकल्प नंबर ए मूसी नदी के किनारे पर। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी रेशायुक्त फसल है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए हम्प, या जिसको कहते हैं सन। ठीक है, कौन सा अधात्विक खनिज है? तो विकल्प नंबर बी एल्यूमिनियम।
अगला प्रश्न है देखिए, बरौनी ऑयल रिफाइनरी किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो ये है बिहार के बरौनी जगह पर, ठीक है, इसी के आधार पर इसका नाम भी है। अगला प्रश्न है, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए राज्य में पूछा गया है कोलकाता, मुंबई, हाजीपुर, जबकि हुबली। तो इसका जो सही उत्तर होना था कर्नाटका या आपका जो बेंगलोर है वो, है ना। तो इस वाले प्रश्न का उत्तर यहाँ पर हुबली होना चाहिए था, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो ये वाला जो प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, ओडिशा, ठीक है। एक सौ चौंसठ का क्या होगा? सी उत्तर होगा। 165 है देखिए, किस वर्ष दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए 1999 में। प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ है देखिए, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा दिल्ली को भारत के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा उनहत्तरवें, सिक्सटी नाइन्थ, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 167, निम्नलिखित में से कौन से संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है? तो ये आपका विकल्प नंबर ए देखिए, राष्ट्रपति, ठीक है। उसके बाद आता है प्रश्न संख्या एक सौ अड़सठ, कौन लोकसभा की अवधि समाप्त होने से पहले उसके विसर्जन की अनुशंसा कर सकता है? तो इसमें इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है आपका, संसद का कौन सा सत्र सबसे छोटा होता है? तो होता है आपका शीतकालीन सत्र, विकल्प नंबर बी। आखिरी प्रश्न है दोस्तों, संसद द्वारा अब तक कितने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर महाभियोग लागू किया गया है या लगाया गया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए शून्य, कोई भी नहीं, है ना। तो ये थे दोस्तों इस वाली वीडियो में 170 प्रश्नों में से लगभग 150 या 45 के आसपास प्रश्न हमने इसमें डिस्कस किए हैं। अगर आपको लगता है कि इन प्रश्नों में मुझसे कुछ त्रुटि रह गई है या जिनमें सुधार की आवश्यकता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।